आज हम प्रायिकता पर आधारित कुछ प्रश्न हल करेंगे। पहला प्रश्न है, हमारे पास एक थैला है जिसमें नौ लाल कंचे हैं, दो नीले कंचे हैं और तीन हरे कंचे हैं। यदि हम उस थैले में देखे बिना एक कंचा निकाल लें उसमें से, तो इसकी क्या प्रायिकता है कि वो कंचा नीला नहीं होगा? तो इस प्रश्न को समझने के लिए चलिए हम अपना थैला बना लेते हैं। ये हो गई मेरी थैली। हाँ, ये बहुत सुंदर तो नहीं है लेकिन काम चलाऊ है, ठीक है। इसमें हमारे पास, इस थैली में हमारे पास नौ लाल कंचे हैं, तो मैं यहाँ पर नौ लाल कंचे भर देती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। तो ये हो गए नौ लाल कंचे। इसके अलावा दो नीले कंचे हैं, यहाँ पर मैं दो नीले कंचे डाल देती हूँ, एक, दो, और अंततः हमारे पास तीन हरे कंचे हैं, तो हम यहाँ तीन हरे कंचे डाल देंगे, एक, दो, तीन, ठीक है। तो ये हमारे कुल कंचे हो गए हमारी इस थैली में। और अब हमें पता लगाना है कि क्या प्रायिकता है कि जो कंचा हम निकालेंगे, जो एक कंचा हम निकालेंगे वो नीला नहीं होगा। तो यहाँ पे सारे परिणामों को समप्रायिक करने के लिए हम इस थैले को अच्छी तरह से हिला देते हैं ताकि सारे जो कंचे हैं आपस में मिल जाएं और जो भी हमें परिणाम मिले वो समप्रायिक हो। तो चलिए सबसे पहले इस प्रश्न को हल करने के लिए हम कुल संभाविक परिणामों को निकाल लेते हैं। पहले हम पता करेंगे कि हमारे पास कुल संभाविक परिणाम कितने होंगे। यहाँ मैं लिख देती हूँ कुल संभाविक परिणाम। तो यहाँ पे हमें पता करना है कुल संभाविक परिणामों की संख्या। तो इसकी संख्या का पता करने के लिए हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी, हमें यहाँ पर अपने कुल कंचों की संख्या को गिन लेना है, क्योंकि इन्हीं कंचों में से तो हमें कोई एक कंचा निकालना है। तो इसका अर्थ है कि मैं इनमें से कोई भी कंचा चुन सकती थी। इसका मतलब हुआ कि ये सभी कंचों की संख्या हमें अपने कुल संभाविक परिणाम दे देगी। तो चलिए गिन लेते हैं कि हमारे पास कुल कितने संभाविक परिणाम हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। तो कुल संभाविक परिणाम, ये जो हमारा हर है ये बराबर है चौदह के। और इसे यहाँ इस थैले में गिने बगैर हम इस प्रश्न में ही देख सकते थे कि नौ लाल कंचे, दो नीले कंचे और तीन हरे कंचे, तो ये कुल कितने हो जाएंगे? ये हो जाएगा नौ धन दो ग्यारह, ग्यारह धन तीन चौदह के बराबर। तो हमारे कुल संभाविक सांप्रायिक परिणाम चौदह के बराबर हैं। और अब हमें इन परिणामों में से एक कंचा निकालना है, एक कंचा चुनना है इस थैले में देखे बिना, और हमें ये ज्ञात करना है कि जो कंचा हम निकालेंगे इस थैले में से क्या प्रायिकता होगी कि वो नीला ना हो। तो इसको ज्ञात करने के लिए हम देख सकते हैं कि कुल हमारे पास दो नीले कंचे हैं। तो इसका अर्थ हुआ कि यदि मैं इन दो नीले कंचों को छोड़कर कोई भी अन्य कंचा चुन लेती हूँ जो लाल या हरा हो, तो हमारी ये परिस्थिति संतुष्ट होगी। मतलब हमें इन दो नीले कंचों को छोड़कर बाकी कोई भी कंचा चुनने की आज़ादी है। और अगर हम इन दो नीले कंचे को हटा दें कुल संख्या में से कंचों की, तो हमें पता चल जाएगा कि हमारे कुल अनुकूल परिणाम कितने होंगे। और यहाँ पर हमें ज्ञात करना है अपने अनुकूल परिणामों की संख्या को।
तो ये कितने होंगे? तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि हमारे अनुकूल परिणाम होंगे कुल कुल कंचों की संख्या चौदह में से अगर हम दो घटा दे तो तो चौदह में से दो घटाने पे हमें बारह मिलेगा तो हमारे अनुकूल परिणामों की संख्या होगी बारह के बराबर। तो अर्थ हुआ ये कि इन चौदह कंचों में से हम अगर उन दो नीले कंचों को छोड़कर बाकी बारहों में से कोई भी कंचा चुन लेते हैं तो ये उस प्रायिकता को दर्शाएगा कि वो कंचा नीला नहीं है। और यहाँ पे अगर हम देखें तो 12 और 14 इन दोनों में एक सार्वगुणनखंड मौजूद है। अगर मैं इन दोनों का विभाजन दो से कर देती हूँ तो मुझे क्या प्राप्त होगा? 12 को यदि मैं दो से विभाजित करूँ तो मुझे छह मिलेगा और 14 को यदि मैं दो से विभाजित करूँ तो मुझे सात मिलेगा। तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि छह बटा सात इस बात की प्रायिकता है कि वो कंचा नीला नहीं होगा। अब हम अपना अगला प्रश्न हल करते हैं, इसको मैं ऊपर ले आती हूँ। अगला प्रश्न है, यदि नीचे दी गई संख्याओं में से हम कोई यादृच्छिक संख्या चुनते हैं तो इसकी क्या प्रायिकता है कि वो संख्या पाँच का गुणज होगी? हमें यहाँ पर कुछ संख्याएँ दे रखी हैं और हमें इन संख्याओं में से कोई एक संख्या चुननी है और इस बात की प्रायिकता को ज्ञात करना है कि वो संख्या पाँच का गुणज होगी। तो इसको निकालने के लिए हम पुनः से अपना वही तरीका उपयोग करेंगे। हम सबसे पहले अपने संभावित परिणामों की सूची को यहाँ पर लिख लेंगे। हम अपने संभावित परिणामों की संख्या को गिन लेते हैं। यहाँ मैं लिख देती हूँ संभावित परिणामों की संख्या और फिर इसके उपरांत हम अपने अनुकूल परिणामों को गिन लेंगे और इन दोनों का जो अनुपात होगा वो हमें यहाँ से इस बात की प्रायिकता को दे देगा। तो यहाँ पर अगर हम संभावित परिणामों को देखें तो हमारे पास इतनी संख्याएँ हैं और इतनी संख्याओं में से हम कोई भी एक संख्या चुन सकते हैं। तो इसका मतलब हुआ कि ये सारी संख्याएँ यहाँ पर जितनी भी संख्याएँ हैं ये हमारे कुल संभावित परिणामों को दर्शाती हैं और ये सारे ही परिणाम सांप्रायिक हैं। तो चलिए गिन लेते हैं इन्हें। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। तो हम कह सकते हैं कि हमारे कुल सांप्रायिक संभावित परिणाम बारह के बराबर हैं। और अब हमें इन परिणामों में से वो संख्या चाहिए जो पाँच का गुणज हो। तो हमारे जो अनुकूल परिणाम है वो सिर्फ वही होंगे जो पाँच का गुणज होंगे। तो इस सूची में चलिए देखते हैं कि वो कौन-कौन सी संख्याएँ हैं जो पाँच का गुणज हैं। तो बत्तीस तो पाँच का गुणज नहीं है और पाँच का गुणज जब भी मैं कहती हूँ तो मेरा यही मतलब है कि जो भी उस संख्या में इकाई स्थान पर अंक होगा वो या तो पाँच होगा या तो शून्य होगा और ऐसी ही स्थिति में वो पाँच का गुणज होगा। तो बत्तीस पाँच का गुणज नहीं है, उनचास भी पाँच का गुणज नहीं है, पचपन पचपन पाँच का गुणज है क्योंकि इसकी इकाई स्थान पर पाँच है और हम जानते हैं कि पाँच गुणे ग्यारह पचपन होता है। और इसी प्रकार से तीस भी पाँच का गुणज है, इसके इकाई स्थान पर शून्य है और पाँच गुणे छः तीस के बराबर होता है। छप्पन इसका गुणज नहीं है, अट्ठाईस भी इसका गुणज नहीं है, पचास इसका गुणज है, पाँच दहाम पचास होता है, चालीस भी एक गुणज है पाँच का क्योंकि आठ पच्चे चालीस होता है और फिर से इसी प्रकार से चालीस यहाँ फिर से गुणज होगा।
और 45 में भी इकाई स्थान पर पाँच आता है और नौ गुणे पाँच पैंतालीस के बराबर होता है और तीन गुणज नहीं है पाँच का और पच्चीस इसका गुणज है क्योंकि पाँच गुणे पाँच पच्चीस के बराबर होता है। तो चलिए अब हम अपने इस संभावित परिणामों की सूची में से कुल अनुकूल परिणामों की संख्या को गिन लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो यहाँ से कुल अनुकूल परिणाम सात के बराबर हैं। तो हम कह सकते हैं कि इस बात की प्रायिकता कि वो संख्या पाँच का गुणज होगी सात बटा बारह के बराबर है। चलिए अब हम एक और प्रश्न हल करेंगे। इसको मैं ऊपर करती हूँ फिर से। तो इस प्रश्न के अनुसार एक वृत्त की परिधि 36 पाई है। इस वृत्त के अंदर एक छोटा वृत्त है जिसका क्षेत्रफल 16 पाई है। तो चलिए पहले हम इस वृत्त को बना लेते हैं जिसकी परिधि 36 पाई है। तो यहाँ पे मैं एक वृत्त बना लेती हूँ, ठीक है। और हमें पता है कि इस वृत्त की परिधि ये कितनी है, ये बराबर है 36 पाई के। और इस वृत्त के अंदर एक छोटा वृत्त है जिसका क्षेत्रफल 16 पाई के बराबर है। तो चलिए इसके अंदर हम एक छोटा वृत्त बना लेते हैं। और हमें पता है कि इस वृत्त का क्षेत्रफल ये बराबर है 16 पाई के। और अब हमें दे रखा है कि यदि बड़े वृत्त के अंदर हम एक यादृच्छिक बिंदु चुनते हैं तो इसकी क्या प्रायिकता है कि वो बिंदु छोटे वृत्त के भीतर भी होगा। हम्म, ये तो बड़ा ही रोचक सा प्रश्न है। यहाँ पे तो असंख्य बिंदु हैं जो इस बड़े वृत्त के अंदर रहेंगे और इसी प्रकार से असंख्य बिंदु होंगे जो हमारे इस छोटे वृत्त के अंदर होंगे। तो किस प्रकार से हम इस बात की प्रायिकता को निकाल सकते हैं? ये तो सोचने वाली बात हो गई। लेकिन अगर हम ध्यान से देखें तो ये इतना भी कठिन नहीं है। यहाँ पे हमें पता है कि ये छोटा वृत्त इस बड़े वृत्त का कुछ क्षेत्रफल घेर रहा है, अर्थात इस बड़े वृत्त का कुछ क्षेत्रफल इस छोटे वृत्त को पूरी तरह से ढक रहा है। इसका मतलब हुआ कि अगर हम इन दोनों वृत्तों के क्षेत्रफलों का अनुपात निकाल लें तो हमें पता चल जाएगा कि कितना अनुपात कितने बिंदु जो इस बड़े वृत्त के अंदर होंगे उनका कितना भाग इस छोटे वृत्त में आएगा। और अगर हम उस अनुपात को निकाल लेंगे तो वो अनुपात हमें इस बात की प्रायिकता देगा कि कोई बिंदु अगर हम चुनते हैं इस बड़े वृत्त में से तो वो छोटे वृत्त के भीतर होगा या नहीं। तो चलिए अब हम यहाँ से इस बड़े वृत्त का क्षेत्रफल निकालने की कोशिश करेंगे। तो इस बड़े वाले वृत्त का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें इसकी त्रिज्या का ज्ञान करना जरूरी है, क्योंकि क्षेत्रफल बराबर होता है किसी भी वृत्त का पाई गुणे उसके त्रिज्या के वर्ग के। और इसकी त्रिज्या हम किस प्रकार से निकाल सकते हैं, हमें इसकी परिधि का मान पता है और हमें पता है कि परिधि बराबर होता है दो गुणे पाई गुणे आर के। तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि दो पाई गुणे इसकी त्रिज्या इस बड़े वाले वृत्त की ये बराबर है छत्तीस पाई के।
ठीक है? तो अब अगर मैं इन दोनों पक्षों को दो पाई से विभाजित कर दूं तो मुझे क्या मिलेगा? यहाँ से मुझे मिलेगा ये दो पाई और दो पाई कट जाएंगे और इधर बाईं पक्ष में मुझे मिलेगा आर, ये बराबर होगा, यहाँ से पाई और पाई कट जाएगा और अगर मैं 36 का विभाजन दो से करूँ तो ये बराबर होता है 18 के। तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि इस बड़े वाले वृत्त की जो त्रिज्या है ये बराबर है 18 इकाई के। तो बड़े वाले वृत्त का क्षेत्रफल यदि हम ए वन मान लें तो इसका क्षेत्रफल होगा पाई गुणे इसकी त्रिज्या के वर्ग के, पाई गुणे 18 के वर्ग के। चलिए अब हम 18 के वर्ग का मान निकाल लेते हैं। इसका मान निकालने के लिए मुझे 18 का 18 में गुणन करना होगा। तो आठ अठाई होता है चौंसठ, हाथ में आया छः, आठ एक कम आठ और आठ धन छः होता है चौदह के बराबर और इसके बाद दस गुणे अट्ठारह होता है एक सौ अस्सी के बराबर। और अब अगर हम इसे जोड़ दें तो हमें मिलेगा चार, आठ चार बारह और यहाँ से तीन सौ चौबीस। तो हमारे बड़े वाले वृत्त का जो क्षेत्रफल है वो होगा 324 पाई के बराबर और हमारे छोटे वाले वृत्त का क्षेत्रफल तो हमें दे ही रखा है 16 पाई के बराबर। और अब हम इसको अगर मैं ए टू मान लूँ तो अब अगर हमें प्रायिकता ज्ञात करनी है कि अगर हम कोई बिंदु चुने और वो बिंदु इस बड़े और छोटे दोनों वृत्तों के अंदर हो तो हम अनुपात ले लेंगे छोटे वृत्त के क्षेत्रफल का बड़े वृत्त के साथ। तो यहाँ से मैं लिख सकती हूँ कि प्रायिकता किसी भी बिंदु की इन दोनों वृत्तों के भीतर होने की बराबर होगा 16 पाई, ये क्षेत्रफल है हमारे इस छोटे वाले वृत्त का, बटा 324 पाई के बराबर। यहाँ से पाई और पाई आपस में कट जाएंगे और 16 और 324 इनमें क्या कोई सार्वगुणनखंड है? अगर हम देखें तो अगर हम इन दोनों को 4 से विभाजित करें तो हमें क्या मिलेगा? तो हमें पता है कि चार चौक सोलह होता है और अगर इसको मैं 4 से विभाजित करूं तो चार बटे बत्तीस और चार एक कम चार। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ये बराबर होगा चार बटा इक्यासी के और ये दर्शाता है किसी बिंदु की दोनों वृत्तों के भीतर होने की प्रायिकता।